हेलो दोस्तों। दोस्तों, आज आप जानेंगे कि आपके घर में फेंके पुराने कूलर को कैसे उसमें नया मोटर लगा के या कोई भी सही मोटर लगा के उसको कैसे सही तरीके से कनेक्शन करें ताकि आपका मोटर चलने लगे, ठीक है, और आपका जो कूलर प्रॉपर तरीके से काम करने लगे, ठीक है। तो दोस्तों, मैं एक बहुत पुराने फेंके हुए कूलर को नया मोटर डाल के, ठीक है, नया मोटर इसमें मैं लगा रहा हूँ। देखिए, मैंने मोटर को अच्छे से टाइट कर दिया है, ठीक है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। मोटर कनेक्शन हुआ, रोटर का कनेक्शन हुआ और कूलिंग वाले मोटर का कनेक्शन हुआ, ठीक है। सभी को दोनों स्विच के, दोनों स्विच, ठीक है, दोनों स्विच से कैसे कनेक्शन करें ताकि प्रॉपर तरीके से आपका कूलर जो है काम करने लगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं इसका डायना यहाँ पे अच्छे तरीके से, ठीक है। अब चलिए, capacitor जो है, आप चाहें तो capacitor को कहीं पे भी, जैसे यहाँ है capacitor, इसको कहीं पे भी टाइट कर सकते हैं, यहाँ पे भी टाइट कर सकते हैं, या फिर इतना पे हल्का ऊंचाई पे है तो आराम से उसको छोड़ सकते हैं। इतना रहना चाहिए कि पानी से ऊपर रहे, ठीक है। तो काफ़ी ऊपर है, लेकिन आप चाहें तो इसको आराम से कहीं पे भी लगा के टाइट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब मैं कनेक्शन करके आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले देखिए यहाँ पे ये जो दो तार है यहाँ, ठीक है, रोटेशन वाले मोटर से आया हुआ है, ठीक है, ये दो तार, ठीक। उसके बाद यहाँ से दो तार जो आया हुआ है यहाँ से, ठीक है, पानी वाला जो मोटर है कूलिंग के लिए उससे आया हुआ था। तो इसका एक तार आप लीजिए, ठीक है, और इसका एक तार लीजिए, ये सब हटा दीजिए कनेक्शन पुराना। इस दोनों का, इस दोनों मोटर का एक तार यहाँ पे आपस में जोड़ दीजिए, फिर यहाँ से लीजिए, ये जो नए मोटर से जो चार तार निकले हुए हैं, ठीक है, उसमें से ब्लू वाला, ठीक है, जो भी तार होगा कॉमन मोटर पे लिखा रहता है, ठीक है। तो इस, इस वाले मोटर में ब्लू वायर जो है वो कॉमन है, तो तीनों का एक एक तार मैंने यहाँ लगा दिया, ठीक है। अब जो बाहर से तार आ रहा है, ठीक है, इनपुट सप्लाई के लिए, देखिए यहाँ से इनपुट सप्लाई के लिए जो तार आ रहा है, ठीक है, इसका भी एक तार मैं लेके यहाँ पे जोड़ देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद आप चाहें तो इसे हम्म, अच्छा से हो गया, ठीक है, यहाँ पे कैप लगा के, ठीक है, इसको अच्छे से ज्वाइंट कर सकते हैं।
ठीक है? अगर वीडियो अच्छा लगे तभी सब्सक्राइब करें और शेयर करें, अन्यथा जो भी कमी है मुझे बताएँ, मैं उसको सुधारने का प्रयास करूँगा। तो आप देख पा रहे हैं सभी का कॉमन मैंने एक जगह कर दिया, तीनों मोटर और एक जो बाहर से सप्लाई आ रहा है उसका। दोस्तों मैं साइड पे आके ही काम कर रहा हूँ जहाँ पे ख़राब है कूलर, इसलिए थोड़ा सा हल्ला सुनाई दे रहा है, तो उसको आप इग्नोर करें। चलिए यहाँ पे और अभी सभी तार को एक जगह रखने के लिए मैं यहाँ टेपिंग भी कर देता हूँ। इस तरह ये सभी तार एक जगह हो जाएंगे। चलिए अब उसके बाद देखिए आपके नए वाले जो मेन मोटर है, इस मेन मोटर में तीन वायर होगा, ठीक है। तो इसमें ये हाई का है, ये मीडियम का है, ये लो का है, ठीक है। इसमें ब्लैक वाला हाई का है, ये मीडियम का है, एक लो का है। तो आपको क्या करना है देखिए, ठीक है, यहाँ पे हाई मीडियम लो इस तरह लिखा हुआ है। देखिए वाइट वाला मीडियम है, मैं इसको मीडियम लगा देता हूँ, ठीक है। कुछ नहीं करना है आपको, बस तार अंदर डाल देना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मीडियम, हाई और लो, ठीक है। यहाँ देखिए आपको तार सिर्फ अंदर डाल देना है, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, एक मीडियम है, एक लो है, एक हाई है, ठीक है। तो देखिए मोटर तो बता रहा है ब्लैक हाई है, ठीक है। तो अगर मैं, लेकिन क्या होता है अगर मैं यहाँ लगाऊंगा, ठीक है ना, कभी कभी क्या होता है स्विच का उल्टा होता है, तो आप यहाँ लगा दीजिए, बेशक आप यहाँ लगा दीजिए इसको और दूसरे को यहाँ लगा दीजिए। तीन पॉइंट है, तीन ठो तार है, तो उसके बाद आपको कंपेयर करना होगा कहाँ, अगर हाई पे हाई चल रहा है तो ठीक है, अदरवाइज आपको ये दोनों तार को बदलना पड़ेगा। मीडियम तो फिक्स है, जहाँ मीडियम लिखा हुआ वहाँ पे आपको मीडियम लगा देना है, ठीक है। तो चलिए इस स्विच में थोड़ा उल्टा होने के कारण मैं इसको क्या करता हूँ, रेड लगाता हूँ जहाँ पे हाई लिखा गया है, ठीक है। बस इस तार को अंदर डाल देना है आपको, ठीक है। ये गया। उसके बाद ये लो के लिए तीसरे पॉइंट के लिए यहाँ लगाता हूँ, ठीक है। ये देखिए इसका कनेक्शन प्रॉपर तरीके से हो चुका है। इसको आप थोड़ा सा और अंदर डाल सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, अगर तार हार्ड नहीं हो तो आपको कोई भी एक निडल लेना है, उसे अंदर प्रेस करना है। देखिए यहाँ पे अंदर प्रेस करना है, तार को फिर बाहर कर निकाल के सीधा कर लेना है। उसके बाद से फिर से दबाइए और आराम से इसको हम्म हिला के छोड़ दीजिए, ठीक। अब देखिए दोस्तों उसके बाद एक तार जो इसका रह गया, ठीक है, देखिए एक तार रह गया आपको रोटर का, ठीक है, और ये एक तार जो रह गया यहाँ कूलिंग वाले मोटर का, ठीक है। तो आपको एक देखिए यहाँ पे लगा देना है, एक यहाँ लगा देना है, ये तीसरा वैकेंट रहेगा, ठीक है, तीसरा वैकेंट रहेगा, यहाँ कोई नहीं लगाना है, ठीक है। और ये ठीक है। और मैं बता देता हूँ आपको, लाइन से जो दो तार आया, एक तार तो आपने कॉमन दे दिया, ठीक है, और एक तार को आपको यहाँ देना है, ठीक है, यहाँ देना है, और उसी से एक तार लेके आपको इसमें दे देना है, ठीक है, ताकि यहाँ भी फेज आ गया और यहाँ भी फेज आ गया। स्विच मैं कूलिंग की तरफ करूँगा तो यहाँ से कूलिंग वाला मोटर ऑन हो जाएगा, रोटेशन की तरफ करूँगा तो यहाँ से रोटेशन वाला मोटर हो जाएगा। और इस पॉइंट पे कूलिंग और रोटेशन दोनों मिलता है, इसलिए यहाँ पे कोई तार नहीं दिया। यह स्विच अपने आप क्या करता है, इस पॉइंट पे जब नॉब जाएगा तो ये दोनों को एक में करके इससे जोड़ देगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये समझ में आया हो, ठीक है। कोई भी कन्फ्यूजन या सुझाव हो तो आप मुझे ज़रूर बताएं, ठीक है। आपको ध्यान देना है, कोई भी तार अगर बार बार निकलता है तो उसको थोड़ा सा मोटा करके आप फिर से जोड़ दें। अभी मैं आपको टेस्ट करके भी दिखा रहा हूँ, ठीक है। चलिए इस तार को सब मैं अलग कर देता हूँ। बिल्कुल आसान है, आप गौर से देखेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। थोड़ा सा कन्फ्यूजन आपको लो और हाई के में होगा, तो कन्फ्यूजन होने कोई बात नहीं, चला के आप देख लेंगे। हाई पे लो चल रहा है, लो पे हाई चल रहा है, तो सिर्फ ये दोनों तार पलट देंगे तो आपका काम हो जाएगा। मीडियम तो सही जगह है। चलिए मैं अभी सप्लाई दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं अभी हाई पे किया, ठीक है, काफ़ी तेज़ ये चल रहा है। अब मैं मीडियम कर रहा हूँ, इसमें थोड़ा सा कम हुआ, यानी मीडियम सही है। अब मैं लो कर रहा हूँ, ठीक है, और कम हुआ, यानी ये तार सही तरीके से लगा हुआ है। आपको भी ऐसे लगाना, ठीक है। तो चलिए मैं थोड़ी देर के लिए इसको ऑफ कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब आप इस नॉब पे गौर गौर करेंगे, ठीक है। अभी मैंने क्या किया, इसको ऑफ कर दिया। अब मैं कूलिंग पे किया, ठीक है। अब आज से आपको पता चला है कि आपका वो वाला मोटर जो है, पानी ऊपर फेंकने वाला मोटर काम करने लगा, ठीक है। अब सेकंड पे है, ठीक है, सेकंड पे है। सेकंड में ना दिखा के पहले दिखाता हूँ आपको, ये सिर्फ स्विंग, सिर्फ स्विंग, देखिए स्विंग वाला मोटर भी काम कर रहा है। ये जो है यहाँ मोटर लगा हुआ है, देखिए स्विंगिंग भी सही हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, मीडियम पे लगाता हूँ, यानी बीच पे स्विंग प्लस कूल। देखिए ये तो चल ही रहा है जैसे चल रहा था, ठीक है। अब जो है वो वाला भी मोटर, पानी वाला मोटर भी चलने लगा है, ठीक है। तो चलिए अब मैं क्या करता हूँ, सिर्फ जब मैं पानी वाला कूल, सिर्फ मैं कूल जब करूँगा, ठीक है, तो देखिए ये स्विंग वाला मोटर खुद रुक गया और वो चल रहा है, ठीक है। तो आशा कर रहा हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आया हो। कोई भी कन्फ्यूजन और सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। और कोई भी कंपनी का कूलर हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, उसको रिपेयर कैसे करें, उसका सॉल्यूशन जाने के लिए भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की ज़रूरी वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।